नमस्कार नहीं welcome you to study IQ. मैं हूं Prashant Dhawan. नाउ आने वाला समय देखिए भारत के लिए बहुत ज़्यादा कठिन हो जाएगा जब हमको चुनना होगा एक तरफ यूएस Ukraine और दूसरी तरफ russia. अगर आप यहाँ पर सोच रहे हैं wait, PM Modi ji recently गए थे Ukraine में, ज़ेलेंस्की से गले मिले, तो ये मामला खत्म हो गया ना। अब हमने दोनों पक्षों को बता दिया कि हम ओवरऑल पीस का सपोर्ट करते हैं, तो अब चुनने की बात कहां से आ गई। देखिए इंडिया अब डीपली इन्वॉल्व हो चुका है इस इशू में, और पीएम मोदी जब Ukraine की कैपिटल कीव में गए थे हाल ही में, आपको पता होगा russia ने कीव में बॉम्बिंग करनी बंद कर दी थी उस दिन, और ज़ेलेंस्की ने russia के बारे में बहुत ज्यादा नेगेटिव बातें बोली। ज़ेलेंस्की ने यह तक कह दिया इंडियंस को कि देखिए व्लादिमीर पुतिन आपके देश की इज्जत नहीं करते, ना आपके प्रधानमंत्री की इज्जत करते हैं। इनका तर्क यह था कि जब मोदी जी russia गए थे उस वक्त पुतिन को Ukraine की बॉम्बिंग नहीं करनी चाहिए थी। उससे साफ पता लगता है इनकी ये थ्योरी है कि पुतिन इंडिया की रिस्पेक्ट बिल्कुल नहीं करता। ये जो स्टेटमेंट है मैंने आपको बताया था बहुत ज्यादा प्रोवोकेटिव है, और Ukraine ऑलमोस्ट कोशिश कर रहा था कि इंडिया और russia के रिलेशंस टूट जाएं। Ukraine ये बात ओपनली कह चुका है कि russia जो इंडिया के लिए रहा है लंबे समय तक, वो रोल Ukraine रिप्लेस करना चाहता है आने वाले भविष्य में। नाउ ज़ेलेंस्की अब ठंडे बैठ चुके हैं, पीएम मोदी इंडिया में आ चुके हैं। अब फाइनली russia ने तसल्ली से एक प्रॉपर रिस्पॉन्स दिया है। russia ने पहली बार रिएक्ट किया है पीएम मोदी की विजिट को टू Ukraine. देखिए सबसे पहली बात यहाँ पे जो ये रिस्पेक्ट वाली ये जो कमेंट थी ना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट थी। तो सबसे पहले रशियन गवर्नमेंट की जो स्पोक्समैन है इन्होंने ये कहा कि देखिए पहली बात तो भारत एक इन्फ्लुएंशियल वर्ल्ड पावर है। ये स्टेटमेंट अगेन डिप्लोमेटिक लैंग्वेज में ना, कॉमा फुल स्टॉप, आपने कौन सी बात को ज्यादा जोर देकर एम्फसाइज किया है, सब कुछ मैटर करता है। तो russia ने सबसे पहले तो ज़ेलेंस्की का नाम लिए बगैर ये बात क्लियर कर दी है कि आप अगर रिस्पेक्ट की बात करें ना, तो ये हमारी रिस्पेक्ट है इंडिया के बारे में। This is what we think about India, कि इंडिया एक इन्फ्लुएंशियल वर्ल्ड पावर है आज के समय। और एक बार को यहाँ पे आपको सोचना होगा, russia ने ना बहुत ज्यादा मैच्योरिटी दिखाई है अपनी स्टेटमेंट में, क्योंकि आज के समय Ukraine की मिलिट्री russia के कुर्स्क रीजन का एक बहुत बड़ा हिस्सा कब्जा चुकी है। russia ने ओपनली ये कहा है कि अब Ukraine से बातचीत करने के सारे रास्ते खत्म हो चुके हैं, अब Ukraine से कोई बातचीत नहीं की जाएगी, russia बस ग्राउंड पे एक्शन लेगा। इस स्टांस के बावजूद russia ने यह कहा है कि पीएम मोदी की जो विजिट थी Ukraine को, इसे russia देखता है एक पॉजिटिव अटेम्प्ट कि मोदी जी ने अपनी तरफ से कोशिश करी कि एक डिप्लोमेटिक अप्रोच से ये सारा इशू, ये सारी कॉन्फ्लिक्ट अगर खत्म हो जाती है तो बहुत अच्छा रहेगा। तो russia ने, मैं यहां पर कहूंगा, कंप्लीट मैच्योरिटी दिखाई है। कहीं से भी उन्होंने ये नहीं कहा कि पीएम मोदी को Ukraine जाने की आवश्यकता नहीं थी, जो भीष्म क्यूब्स इंडिया ने दिए हैं Ukraine को, ये देने की आवश्यकता नहीं थी। और सबसे बड़ी बात देखिए, सबके बीच में Ukraine के प्रेसिडेंट जेलेंस्की ने हाल ही में यह स्टेटमेंट दी है कि इनको उम्मीद है, ही बिलीव्स कि इंडिया बहुत ही जल्द Ukraine Peace Summit, जो सेकेंड Ukraine Peace Summit है, ये होस्ट करेगा। आपको याद होगा पहला Ukraine Peace Summit ये होस्ट किया था स्विट्जरलैंड ने। ये समिट एक बहुत ही बड़ा फेलियर साबित हुआ था, क्योंकि पहली बात तो Ukraine की अजीब सी जिद थी कि Peace Summit होगा, शांति करने के लिए दुनिया भर के देश इकट्ठा होंगे, मगर इस Peace Summit में russia को इनवाइट नहीं किया जाएगा, जो अपने आप में आप कह सकते हैं एक बहुत ज़्यादा अजीब सी डिमांड है, क्योंकि जब दो देशों के बीच में युद्ध चल रहा है, युद्ध खत्म करने के लिए दोनों पार्टीज को ही बिठाया जाएगा और तभी जाकर आप बातचीत कर सकते हैं। जब एक कंट्री कह दे कि ठीक है युद्ध खत्म करने पे बातचीत करो मगर दूसरे कंट्री को बुलाओ मत, तो फिर वो Peace Summit सक्सेसफुल कैसे होगा? तो जो पहला Ukraine Peace Summit था बहुत ही बड़ा डिजास्टर साबित हुआ। इंडिया ने डिक्लेरेशन में भी कुछ भी पार्टिसिपेशन करने से मना कर दिया। अब जो सेकंड यहाँ पे Ukraine का Peace Summit है ना, ज़ेलेंस्की चाहते हैं कि ये इंडिया होस्ट करे। और मैं आपको बता दूं, अगर इंडिया ये समिट होस्ट करता है तो भारत में यूएसए के प्रेसिडेंट या फिर वाइस प्रेसिडेंट, जापान के प्राइम मिनिस्टर, यूरोपियन कंट्रीज के प्रेसिडेंट्स, लीडर्स, ये सब इंडिया में आएंगे और एक बड़ा समिट होस्ट किया जाएगा जहां पर प्राइमरली सिर्फ russia की निंदा की जाएगी। russia को इनवाइट ऑब्वियसली सेकेंड समिट में भी नहीं किया जाएगा। और अब देखना ये होगा कि ज़ेलेंस्की की जो ये डिमांड है कि India second Peace Summit host करे, क्या इंडिया इस डिमांड को एक्सेप्ट करेगा या फिर हम कहेंगे कि देखिए ग्लोबल साउथ में कोई और देश है उसे ये समिट होस्ट करना चाहिए। और अगर यहाँ पे आप सोच रहे हैं कि you know what, इस वक्त Ukraine Russia इशू से बिल्कुल दूर रहो, ना Ukraine का कोई समिट अटेंड करो, ना होस्ट करो, ना russia से भी Ukraine के बारे में इतनी बातचीत करो। देखिए इस टॉपिक को हम ज़्यादा इग्नोर नहीं कर सकते। मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, भारत आज के समय कच्चा तेल, क्रूड ऑयल सबसे ज़्यादा किस कंट्री से परचेज कर रहा है? आप बहुत ही आसानी से कह सकते हैं russia. जब से Russia Ukraine war start हुई है, इंडिया ने बड़े स्केल पर क्रूड ऑयल परचेज किया है फ्रॉम russia. नाउ अब Ukraine क्या कर रहा है कि russia की जो ऑयल स्टोरेज कैपेसिटी है इसको डिस्ट्रॉय कर रहा है। आप देखोगे रिसेंटली बहुत सारी वीडियो सामने आई है जहां पर यह दिखा है कि russia जहां भी अपना कच्चा तेल स्टोर करता है बाहर के देशों को एक्सपोर्ट करने से पहले, क्योंकि देखिए russia का जो कच्चा तेल है ये प्राइमरली नॉर्दर्न एरिया से आता है, यहाँ से कच्चा तेल निकालकर ये स्टोर करते हैं यहाँ पे russia के साउथ के रीजन में, और उसके बाद अगर मान लीजिए इंडिया या फिर कोई और कंट्री परचेज करना चाहता है russia का ऑयल, तो उनको क्रूड ऑयल के जो बैरल्स हैं उसमें ये तेल भेजा जाता है। तो Ukraine सिंस देखिए इंडिया को या बाकी कंट्रीज को russia का तेल परचेज करने से रोक नहीं पाया, अब Ukraine क्या कर रहा है कि जो भी स्टोर्ड ऑयल है russia का इसको डिस्ट्रॉय कर रहा है। इससे इवेंचुअली होगा क्या, तेल की कीमतें धीरे धीरे बढ़ना शुरू हो जाएगी। Ukraine के पास देखिए वेपन्स लगातार बेहतर होते जा रहे हैं, इनके पास एफ सिक्सटीन फाइटर जेट्स हैं, ये धीरे धीरे russia की जो टेरिटरी है ये भी कब्जा रहे हैं। और अगर Ukraine ने बड़े स्केल पर russia की ऑयल स्टोरेज को डैमेज कर दिया तो इसका एक बड़ा नेगेटिव इंपैक्ट इंडिया पे भी होगा। तो देखो इस कॉन्फ्लिक्ट को हम लोग इग्नोर नहीं कर सकते, बट क्वेश्चन यहाँ पर यही आता है और मैं आपसे पूछना चाहूंगा, क्या आप लोग चाहेंगे कि जो second Russia Ukraine peace summit है क्या ये इंडिया होस्ट करे? क्या आप मानते हैं कि हम में वो इतनी डिप्लोमेटिक पावर है कि हम दुनिया भर के वर्ल्ड लीडर्स को Ukraine को और साथ ही साथ Ukraine को मनाकर russia को भी एक समिट होस्ट करवा दें जिससे ओवरऑल इस वॉर में पीस हो सकता है? या फिर आप मानते हैं कि नहीं, russia ने ओपनली कह दिया है कि अभी Ukraine से कोई बातचीत नहीं होगी क्योंकि अब ये लोग russia पे डायरेक्ट अटैक कर रहे हैं। तो कमेंट सेक्शन में करिएगा उत्तर आपके हिसाब से, क्या इंडिया को ये Peace Summit होस्ट करना चाहिए या फिर आप मानते हैं कि नहीं, इस आइडिया से दूर रहो। और फाइनली यहाँ पे मैं आप लोगों से एक सवाल पूछूंगा, हाल ही में इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के नए चेयरमैन कौन चुने गए हैं? अनअपोज्ड, कोई इनके सामने खड़ा नहीं हुआ, आसानी से ये चुने गए the new chief of International Cricket Council. ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, सौरव गांगुली, जय शाह, एन श्रीनिवासन या फिर कपिल देव। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाए कि सही आंसर क्या है। StudyIQ के जो 2025 के बैच है, सभी बैचेस ये इस महीने के अंत में खत्म हो जाएंगे। अगले महीने बड़े चेंजेस किए जाएंगे, तो प्रीलिम्स के लिए तैयारी करने का टाइम अब लिमिटेड बचा है। आपके पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि जो आखिरी के तीन दिन हैं इस महीने के, twenty ninth, thirtieth and thirty first, आप एक मैसिव डिस्काउंट पर StudyIQ के बैच में कर सकते हैं एनरोल। इसके बाद देखिए 2025 के बैचेस समाप्त हो जाएंगे, कोई भी 2025 का बैच सामने नहीं आएगा। तो आपको करना क्या है, कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको मिलेगा ये लिंक, इस लिंक पर करिए क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे StudyIQ का प्रतिज्ञा प्लस बैच। बट जो यहाँ पर प्राइस लिखा है, नेवर पे दिस प्राइस, और आपने एक बात नोट करी होगी, यूजुअली आप अगर यहाँ पे कोड लगाते थे तो ये प्राइस बन जाता था पच्चीस हजार के आसपास, बट इन तीन दिनों में, आखिरी के जो तीन दिन है 2025 बैचेस के, यहाँ पे आपको मैसिव डिस्काउंट मिलता है। चौबीस हजार के प्राइस में आप परचेज कर सकते हैं ये कोर्स। वैलिडिटी होगी इस कोर्स की तीस महीने की। लाइव क्लासेस यहाँ पे आपको मिलेगी, वन टू वन मेंटरशिप जो इंश्योर करेगी कि कोर्स परचेज करने के बाद आप बस सो ना जाएं कि हाँ कोर्स ले लिया, बस तैयारी होती रहेगी। यहाँ पे इंश्योर किया जाता है कि आप इस कोर्स को प्रॉपरली फॉलो करें, क्लासेस को रेडिली अटेंड करें और ऑब्वियसली StudyIQ आपको एक प्रिपरेशन बॉक्स भी देता है जहां पे आपको StudyIQ के ब्रांडेड मैप्स, StudyIQ की ब्रांडेड नोटबुक्स, ब्रांडेड पेन्स, उसके अलावा वेरियस और अकेडमिक बुक्स जिसमें polity, art and culture, geography, various topics की इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी। और अगर आपने प्रीलिम्स क्लियर कर दिया तो सीधा जो ये अमाउंट है चौबीस हजार का, ये भी आपको वापस रिफंड कर दिया जाएगा और फिर आप मेंस और इंटरव्यू की तैयारी करेंगे free of cost. So use the code P D ten and save money. याद रखिएगा ये जो तीन दिन है twenty nine, thirty eight, thirty first, Last days of StudyIQ's 2025 batch, इसके बाद मैसिव चेंजेस आने वाले हैं। So use the code PD10 and save money. इसी नोट के साथ यह वीडियो का thank you for listening and as always may the gods watch over you.